नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा Bihar daroga का आप सभी लोग का डेली बेस पे प्रोवाइड किया जा रहा है प्रैक्टिस सेट। तो अभी क्या है कि रुक्मिणी प्रकाशन यानी प्लेटफार्म का आपका वॉल्यूम 4 टेस्ट सीरीज आ गया है। इसमें का मैंने दो सेट आपको ऑलरेडी अपलोड करा दिया है। आज का जो सेट होने वाला है ये आपका सेट नंबर 3 होने वाला है। और इस बुक में देखा जाए तो आपको पता ही होगा 30 प्रैक्टिस सेट दिया गया है, जिसमें आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कंटेंट में यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका यहाँ पर 22 प्रैक्टिस सेट आपका नया है और 8 प्रैक्टिस सेट जो है आपका यहाँ पे प्रीवियस ईयर का है। तो मैं आप सभी लोग को कोशिश करूँगा कि एग्जाम से पहले यानी आज का जो सेट होने वाला है ये आपका 100 क्वेश्चन होने वाला है और कल से जो आपका वीडियो आएगा वो आपका एक एक वीडियो में 200 क्वेश्चन होगा, यानी एक वीडियो में मैं दो सेट प्रोवाइड कराऊंगा ताकि आप सभी लोग को जल्दी से ये खत्म हो जाए, क्योंकि और भी आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराना है, क्योंकि जितना आप रिवीजन करेंगे आखिरी समय में उतना आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। कल से आपको pdf मिलना शुरू हो जाएगा। pdf यानी क्या है कि आपको एक ही pdf में 30 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा पूरा HD quality में, और आप जितना रिवीजन करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा और डिटेल के साथ मिलेगा। तो चलिए समय ज़्यादा नहीं लेंगे आप सभी लोग का और वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि पटना का स्थानीय समय पूछा गया है। पटना का स्थानीय समय, तो आप सब लोग याद रखिएगा, इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, भारतीय मानक समय से आगे होता है। ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि भारत के वन्यजीव और संरक्षण अधिनियम 1972 में कितनी अनुसूचियां हैं? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, याद रखिएगा आपका यहाँ पे 6 हो जाएगा। ठीक है, आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपका क्या है। अगला प्रश्न है किस नदी के विस्तार क्षेत्र को राष्ट्रीय जलमार्ग 2 कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसांख्यिकी संक्रमण को निम्न में से किसके रूप में वर्णित किया गया है? तो आंसर याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, डी आपका आंसर हो जाएगा। एक समय के बाद समाज की जनसंख्या में परिवर्तन की प्रक्रिया, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृत्रिम कृत्रिम उर्वरक पहली बार डैश शताब्दी के दौरान निर्मित किए गए थे। तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 19वीं हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ the the coalition coalition handbook के लेखक कौन है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सबा नकवी। क्या हो जाएगा? सबा नकवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2018 में आयुष्मान भारत योजना का आरंभ डैश से किया गया था, यानी ये किससे कहाँ से किया गया था? तो ये आपका किया गया था झारखंड से किया गया था। सातवें का सही आंसर आपका भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय बहुपक्षवाद और कूटनीति यानी कूट कूटनीति दिवस आपका कब मनाया जाता है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी 24 अप्रैल को, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चर्च ईसाइयों से उसी तरह संबंधित है जिस तरह सीना सिनागोग डैश से संबंधित है। तो यह आपका संबंधित है, याद रखिएगा यहूदियों से है, जो कि ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संविधान की उद्देशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो आपका सही है? तो आप सभी लोग आंसर याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, एक दो तीन हो जाएगा, यानी उद्देशिका स्वयं न्यायालय में परिवर्तनीय है, परिवर्तनीय नहीं है। उद्देशिका उन उद्देश्यों को बताती है जिन्हें संविधान स्थापित करना और आगे बढ़ना चाहता है। उद्देशिका उस स्रोत को इंगित करती है जहां से संविधान अपना प्राधिकरण प्राप्त करता है। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पे स्क्रीनशॉट कहाँ से आ गया, चलिए ओ हाँ आगे देखेंगे अगला आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह हम देखेंगे, यहाँ पे आपका मिलान करके बताना है। तो चलिए हम इसको देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो इसमें देखा जाए तो आप सभी लोग का ऑप्शन बी हो जाएगा, एक सेकेंड, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। हड़प्पा जो है आपका रावी नदी हो जाएगा, कालीबंगा आपका घग्गर नदी, लोथल जो है आपका भोगवा नदी और आपका रोपड़ जो है आपका हो जाएगा आपका सतलज नदी। देखिए इस तरीके से आपका एग्जाम में प्रश्न आएगा जो आपका हड़प्पा सभ्यता से है। तो हड़प्पा सभ्यता को इग्नोर नहीं करना है, इसको अच्छे से पढ़ के जाना है क्योंकि वहाँ से प्रश्न आपका पक्का बनेगा। संकल्प पारित किया गया कि विधि के समक्ष जाति, वंश या स्त्री पुरुष का लिहाज किए बिना समानता होनी चाहिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कराची अधिवेशन 1931 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब पानी को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन क्या होगा? तो इसका आयतन आप सभी लोग याद रखिएगा, पहले घटता है बाद में, और मतलब पहले घटता है और तब बढ़ता है, बाद में आपका यहाँ पे बढ़ जाता है, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डब्ल्यू टी ओ के पहले अफ्रीकी महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ओंकोंजो एविला, ओंकोंजो एविला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अधिकांश सरीसृपों में एक डैश होता है, तो आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा तीन कक्षीय हृदय हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंग बंग विरोधी यानी बंग भंग विरोधी स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ था? ये वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है, तो आपका सात अगस्त 1905 में हुआ था। सोलह का सही आंसर आपका भी हो जाएगा। क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन अभिनव भारत का गठन किसने किया था? सभी को पता है अभिनव भारत जो है आपका बी डी सावरकर के द्वारा किया गया था, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने का सर्वाधिक प्रमुख कारण क्या था? तो प्रमुख कारण आप सभी लोग को पता ही होगा, क्रिप्स मिशन की असफलता, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत आया था? तो क्रिप्स मिशन जो है ये आपका 1942 में भारत आया था, ऑप्शन आपका डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि भारत में पहला फैक्ट्री कानून किस वर्ष बना? फैक्ट्री कानून जो है ये आपका बना था उन्नीस सॉरी अठारह सौ इक्यासी में, जो कि ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोमोफाइट्स उत्पन्न होते हैं, सोमोफाइट्स उत्पन्न होते हैं तो ये आपका उत्पन्न होते हैं बालू एवं बजरी पर, क्या हो जाएगा? बालू एवं बजरी पर, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अम्ल वर्षा के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? अम्ल वर्षा के जनक के रूप में ये आपका रॉबर्ट एंगस स्मिथ को जाना जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक प्रश्न हो सके तो पार्टी से संबंधित पूछा पूछा जा सकता है कि आपका बीजेपी का कब इसका आविष्कार हुआ था, कांग्रेस का कब हुआ था। तो इस तरीके से इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 2012 में। आगे देखेंगे, अभी देखिए क्या है ना कि जैसे आप प्रैक्टिस सेट लगाते हैं तो उसको आपको क्वेश्चन रिवीजन करने को मौका मिल जाता है। इससे आप रिवीजन जितना करेंगे, इससे आपके मान के चलिए अगर इसी को देखेंगे तो आपको यहाँ पे तीन हज़ार क्वेश्चन इसी बुक में मिल जाएगा। तो तीन हज़ार कहीं ना कहीं आप याद कर लेते हैं तो आपका पचास से साठ परसेंट तो gk यहीं से आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो कोशिश करिएगा कि आपको चीज़ें अच्छे से याद हो जाए। अगला है कि चिलियावाला युद्ध कब लड़ा गया था? तो ये जो युद्ध है याद रखिएगा ये आपका अठारह सौ उनचास में लड़ा गया था, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर टैक्स की कटौती के बाद व्यक्ति के पास उपलब्ध आय को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है आपका प्रयोग के लिए उपलब्ध आय, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे ग्रह धरती, हमारे ग्रह धरती का नाम किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? तो ये आपका उत्पन्न हुआ है याद रखिएगा अंग्रेजी, जो कि ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला सुरक्षा सैटेलाइट कौन सा है? सुरक्षा सैटेलाइट आप सभी लोग याद रखिएगा जी सेट सेवन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सत्ताईस का बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिरोसिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? सिरोसिस जो है ये आपका याद रखिएगा अट्ठाईस का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा जिगर। क्या हो जाएगा? जिगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में किसने सर्वप्रथम केंद्रीय बजट प्रस्तुत किया था? केंद्रीय बजट जो है ये आपका प्रस्तुत किया गया था, आप सभी लोग याद रखिएगा आर के यानी आर के शनमुखम शेट्टी हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत के तीसरे युद्ध में अहमद शाह अब्दाली से किसने युद्ध हारा था, सॉरी किसने युद्ध किया था? तो एक तरीके से देखा जाए तो हार ही गया था, जो कि आपका है आपका option C Maratha. Next question है कि कनिष्क सॉरी कनिका फोर ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसको आप अच्छे से देखिएगा, तो इसका आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। ये भी आपका वही मैथ्स का है, तो इसका मैं आंसर बता दे रहा हूँ। देखिए मैथ्स जरूर लगाइएगा क्योंकि ये पाँच वर्ष जो आपका क्वेश्चन आएगा ये आपको एग्जाम में बहुत अच्छा खासा मेरिट मिलाएगा अगर आप पांचों सही कर लेते हैं तो। तो इसका मैं एक वीडियो जरूर लेकर के आऊँगा कि आप मैथ कहाँ से रिवीजन करेंगे, वैसे आप टेस्ट सीरीज जरूर लगाया कीजिए मैथ का। तो तैंतीस का देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्या है क्वेश्चन नंबर चौंतीस देख लेते हैं, तो चौंतीस का ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस का देखा जाए तो पैंतीस का ऑप्शन आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 ओलंपिक मसा, आ, मसाल का आकार क्या है? तो मसाल का आकार आप सभी लोग याद रखिएगा ये आपका हो जाएगा छत्तीस का ऑप्शन बी चेरी ब्लासम हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैमूर पठान किसने किसके लिए प्रसिद्ध है? कैमूर पठार, सॉरी कैमूर पठार लिखा गया है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा चूना पत्थर, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस 2021 का विषय क्या था? तो इसका विषय आप सभी लोग याद रखिएगा आपका हो जाएगा हिपैटिस यानी हेपेटाइटिस can not wait हो जाएगा, जो कि आप सभी लोग याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी भीम बांध। क्या हो जाएगा? भीम बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोला गया है कि नौचालन के लिए सामुदायिक समुद्रिक सहायता विधेयक 2021 को 2021 जो संसद द्वारा पारित किया गया था किस अधिनियम की जगह लेगा? ये कौन सी अधिनियम का जगह लेगा? तो आप सभी लोग याद रखिएगा प्रकाश स्तंभ अधिनियम 1927 हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को निम्न में से कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा किया है? तो ये आपका 27% होना चाहिए जहां तक हमको लग रहा है, तो सही है, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वायुसेना ने किस विमान से हवा में लॉन्च किए जाने वाले ब्रह्मोस मिसाइल संस्करण का सफल सफल प्रशिक्षण किया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सुखोई थर्टी एम के आई हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के चौथे सिख गुरु रामदास जी का प्रकाश पर्व मनाया गया, उनके जन्म का आ, उनके जन्म का नाम क्या था? तो उनके जन्म का नाम आप सभी लोग याद रखिएगा जेठा था, जो कि ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। भारत में शंकुधारी वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो जो शंकुधारी वन होते हैं ये आपका हिमालय हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दक्षिण आप सभी लोग याद रखिएगा, सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा अनैमुड़ी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। वर्ष 2011 के अनुसार अनुमान के अनुसार विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत भारत में रहता है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 17.5%, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधित विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? दल बदल, तो 10 से दल और 10 से दसवीं, तो आप इसको अच्छे से याद रख सकते हैं, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का सीमा निर्धारण पिछली बार निम्नलिखित में से किस ईस्वी सन में किया गया था? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की विधायिका के क्षेत्र में राज्यपाल को क्या संवैधानिक शक्तियां प्राप्त हैं? तो सही आंसर आपका 49 का ऑप्शन डी हो जाएगा। इनमें से सभी विधानमंडल की बैठक बुलाना तथा उसे संबोधित करना, विधान परिषद के एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत करना, अध्यादेश जारी करना एवं विधानमंडल से पारित विधेयकों को स्वीकृति प्रदान करना, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोला गया है कि जिलेटिन का प्रयोग प्रायः आइसक्रीम बनाने में किया जाता है, जिसका उद्देश्य क्या होता है? तो जिसका उद्देश्य आप सभी को पता होगा, कोलाइड को स्थायी करना और क्रिस्टलीयकरण को रोकना, तो ऑप्शन आपका डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फसल चक्र के अपनाने से, फसल चक्र के अपनाने से भूमि की उत्पादन क्षमता बढ़ जाती है, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कुंवर सिंह एवं अमर सिंह पुस्तक के लेखक कौन है, बताइएगा। तो ये आपका हो जाएगा डॉक्टर जटाशंकर झा हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वर्तमान में भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं?
तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी आठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली देहरादून के बीच कितनी लंबी हरित एक्सप्रेस मार्ग प्रस्तावित है? आंसर हो जाएगा 210 किलोमीटर, आप सब लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीआई टैग प्राप्त आदिवासी गुड़िया मध्य प्रदेश के किस स्थान से संबंधित है? तो इसका आंसर आप सभी लोग याद रखिएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा झाबुआ। क्या हो जाएगा? झाबुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्ति अपनी दाढ़ी बनाने के लिए जिस दर्पण का प्रयोग मिलाता है उस दर्पण का नाम आप सभी लोग याद रखिएगा, उस दर्पण का नाम है आपका अवतल। क्या हो जाएगा? अवतल हो जाएगा। छप्पन का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार, पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार तो आपको पता ही होगा, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए शून्य। क्या हो जाएगा? शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बल की इकाई, बल की इकाई आप सभी लोग याद रखिएगा, ये दोनों होता है, आप इसको अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं। अगला है कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, यह वस्तु का एक बटा दो गुना प्रतिबिंब बनाता है, वास्तविक वस्तु दूरी पूछा गया है। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, आप सभी लोग याद रखिएगा। किसी किसी प्रदेश के अक्षांश को कोणीय दूरी के किस संबंध से अभिव्यक्त किया जाता है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए भूमध्य रेखा। क्या हो जाएगा? भूमध्य रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांश वृहत वृत्त है? वृहत वृत्त है तो आप सब लोग याद रखिएगा आपका भूमध्य रेखा हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ पर हुआ है? कहाँ पर हुआ था? तो ये आपका हुआ था याद रखिएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद का मूल्यांकन कैसे किया जाता है? तो ये आपका कैसे किया जाता है? तो आपका हो जाएगा N N P G N P minus यहाँ पे मूल्यह्रास दिया गया है। अगला क्या है कि गुणित अनुपात का नियम प्रतिपादित किया था किसने? तो ये किसके द्वारा किया गया था? तो ये आपका डाल्टन ने किया था, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मक्खन में परिवेक्षण प्रावस्था तथा परिवेक्षण माध्यता मध्यम क्रम है, क्रम से पूछा गया है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा द्रव्य तथा ठोस हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि C U S O four five H two O में किस प्रकार के बंध विद्यमान होते हैं? तो इसका आंसर याद रखिएगा आपका विद्युत संयोजक सहसंयोजी समन्वयी उपसह उप सहसंयोजी हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर कौन सा गुण सदैव बढ़ता है? तो कौन सा गुण जो है आपका सदैव बढ़ता है? तो ऑप्शन आपका हो जाएगा परमाणु त्रिज्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक में कितने किलो वर्ग में भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक जीता था? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी तरीके से आपका प्रश्न आता है, तो आप सभी लोग याद रखिएगा उनचास किलो वर्ग में, जो कि ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अब बताइए कि इन्होंने कितना भार उठाया था, ये भी आपका पूछा जा सकता है, इन्होंने कितना वर्ग किलो भार उठाया था, तो ये आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। सरकार ने ग्राम पंचायत विकास योजना यानी जीपीडीपी की समावेशी और समग्र तैयारी के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? तो ये आपका अभियान है सबकी योजना सबका विकास, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फीस आंध्रा परियोजना के तहत कौन सा बैंक राज्य भर में 100 एक्का हब स्थापित करने में आंध्र प्रदेश सब सरकार का समर्थन करेगा? तो ये आपका हो जाएगा बैंक ऑफ बड़ौदा हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। पहलवान रवि कुमार दहिया ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की किस फ्रीस्टाइल श्रेणी में रजत पदक जीता है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा आपका संतावन। ये भी देखिए आपका प्रश्न पूछा गया है संतावन किलो में, ठीक है। अगला क्या है कि लियोपार्ड लियोपार्ड डेरिस पुस्तक के लेखक कौन है? डेरिस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके पुस्तक के लेखक है आपका संजय गुब्बी, संजय गुब्बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 20 मिलियन डॉलर खर्च करके ऑर्बिट में 8 दिन गुजारने वाला पहला अंतरिक्ष यात्री निम्नलिखित में से कौन था? तो पहला अंतरिक्ष यात्री जो है आप सभी लोग याद रखिएगा डेनिस टीटो हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे ए और ग्रुप, यानी ए तथा ओ ग्रुप आप सभी लोग को याद रखिएगा। मानव में कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो ये आप सभी लोग याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, आपका 55 हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट के आ, बोला गया है सुस्ती, यानी इसमें बोला गया है कि एवेस्टिवेशन, एवेस्टिवेशन क्या है बताइए, एवेस्टिवेशन क्या है? तो इस प्रकार से देखा जाए तो ये आपका प्राणी निद्रा है, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77 बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सत्य है? कौन सा कथन है जो आपका सत्य है? तो उपचयन अभिक्रिया के दौरान परमाणु में इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित होते हैं, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए आधिकारिक प्रसारण कौन करता है? तो इस प्रकार से सही आंसर आपका 78 का ऑप्शन आपका यहाँ पे सोनी टेन स्पोर्ट्स हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर बोला क्या गया है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए आधिकारिक प्रसारण यानी कौन से चैनल पर दिखाता है, ठीक है, तो यहाँ पे सोनी टेन स्पोर्ट्स ए आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे किस देश की सरकार ने डिजिटल वैक्सीन पासपोर्ट लॉन्च करने की घोषणा किया है? तो 79 का ऑप्शन आपका यहाँ पे हो जाएगा कनाडा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। किस बैंक ने हॉनर फर्स्ट पहल शुरू करने के लिए भारतीय नौसेना के साथ समझौता किया है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा I D F C first bank हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागिन झील किस राज्य में है? नाग, नागिन, शेष नाग वगैरह जितना भी है तो आपको करना क्या है, जम्मू कश्मीर। क्या करना है, जम्मू कश्मीर। सांप से जितना भी आपका आएगा सब आपको जम्मू कश्मीर करना है। अगला क्या है कि लाल मिट्टी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन आपका सत्य है? तो कौन सा कथन है जो आपका सही है? तो यह लौ यौगिकों में समृद्ध है। ऑप्शन आपका 82 का सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक मेहता समिति ने पं, पंचायती राज के लिए किस प्रतिमान की संस्तुति किया था? तो अशोक मेहता, अभी देखिए अभी क्या है कि खान सर का मैंने अभी अपलोड किया था, क्या बोलते हैं, संविधान का पूरा मास्टर वीडियो। अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, अगर देख लिए हैं तो आपको ये आंसर आना चाहिए, ठीक है। वैसे आपको आंसर ये आता ही होगा, इसका आप कमेंट करके बताइएगा तिरासी का आपका आंसर क्या होगा, ठीक है। मैं वेट करूंगा कि तिरासी का आंसर देखते हैं कौन सही आंसर करता है। संविधान में बावनवें संशोधन द्वारा क्या हुआ था? तो आपको याद होना चाहिए। ऑप्शन आपका 84 का क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा राजनीतिक दल बदल को रोकने का प्रयास किया गया था, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। मौलिक अधिकार का संरक्षक कौन होता है? मौलिक अधिकार का संरक्षक जो है आप याद रखिएगा उच्चतम न्यायालय हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या है कि राष्ट्रीय आय के आकलन की एजेंसी है। राष्ट्रीय आय की आकलन की एजेंसी है तो आप सभी लोग याद रखिएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी सीएसओ हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्या है कि इनमें से किनका बाजार अंतर्राष्ट्रीय होता है? अंतर्राष्ट्रीय होता है तो आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए और बी हो जाएगा, यानी सोना चांदी हो जाएगा और आपका यहाँ पे पेट्रोल भी हो जाएगा। अगला क्या है कि उदारीकरण की घोषणा कब किया गया है? तो ये आपका किया गया है, याद रखिएगा, दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला प्रश्न है कि महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2020 किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है, आप सब लोग याद रखिएगा, आपका नाओमी ओसाका हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोला गया है कि ब्रिक्स फाइनेंशियल कोऑपरेशन की बैठक किस देश की मेजबानी में हुआ है? तो ये आपका हुआ है भारत, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा नवीनीकरणीय ऊर्जा उत्पादन पार्क कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो ये आपका किया जा रहा है कच्छ में। कहाँ पर? कच्छ में। अगला है कि वर्ष 2020 में किस झील के पानी का रंग गुलाबी हो गया था? तो इसका आंसर याद रखिएगा लोनार झील हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पे मिलान करके बताना है तिरानवे का, तो देख लेते हैं हम। शीत युद्ध जो है आपका चला जाएगा यूएसए बनाम सोवियत समाजवादी गणतंत्र संघ हो जाएगा। और धर्म युद्ध जो है आपका चला जाएगा धर्म युद्धता जो आपका युद्ध करता है। दीर्घकालीन प्रयाण जो है आपका चला जाएगा माओ चीन, और जो आपका रूसी क्रांति है 1917 हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि प्राचीन भारत के विख्यात चिकित्सक धन्वंतरी ने अपना परामर्श किसके दरबार में दिया था? तो इसका आंसर याद रखिएगा सभी लोग। तो इसका आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी चंद्रगुप्त द्वितीय हो जाएगा, आप सब लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है कि सुल्तानपुर बर्ड बर्ड सेंचुरी स्थित है, तो इसका आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी गुरुग्राम में, आप सब लोग याद रखिएगा। भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध विराम रेखा को नियंत्रित रेखा एलओसी में कब परिवर्तित किया गया था? तो ये आपका किया गया था सन 1972 में, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कैंसर शब्द ग्रीक के कार्सिनोस से उत्पन्न हुआ जिसका अर्थ क्या है? जिसका अर्थ आपका है केकड़ा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पराश्रीय पौधे पैरासिटिक प्लांट का उदाहरण है? तो आप सब लोग याद रखिएगा आपका अमरबेल कस्त कस्तकूटा हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। दूध में वसा की मात्रा के अनुकूलन की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आपका स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड डिजेशन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला और आखिरी, निम्नलिखित में से कौन सा पथरी यानी किडनी स्टोन के गठन का कारण नहीं है? तो आपका हो जाएगा अधिक पानी पीना, इससे आपका किडनी में स्टोन नहीं बनता है, तो जैसे आपका ये सब हो सकता है। तो फ्रेंड्स आप सभी लोग का यहाँ पे सौ क्वेश्चन समाप्त हो गया है। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितना क्वेश्चन सही किया है, और दूसरा कमेंट ये करके बताइएगा कि क्या मैं आपको एक ही वीडियो में दो सेट प्रोवाइड करा दूं दो सौ क्वेश्चन का। तो आपका जैसा कमेंट आएगा उसी के हिसाब से मैं अगला वीडियो लेकर के आऊँगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।